Hello everyone, once again welcome back to this vocab class जहाँ पर हम cover करते हैं SSC में कुछ आई वे repeated words तो start करते हैं आज की class को जहाँ पर हम already 230 words cover कर चुके हैं इसके आगे हम continue करते हैं देखते हैं आज का first word anonymous यह word बहुत easy है anonymous मतलब unknown आपने कहीं देखा हुआ कुछ लोग जो कहानिया बगारे लिखते हैं या कोई story लिखते हैं उसके नीचे लिख देते हैं unknown ठीक है तो instead of unknown आप यूज कर सकते हो anonymous इसका मतलब क्या होता गुम नाम यानि कि उस वेक्ति का कोई नाम नहीं है वो अपनी identity जो है hide करना चाहता है किसी को इसके बारे में कुछ नहीं पता that is not in public ठीक है बहुत यह अच्छा word है anonymous antidote तो देखो इसको आप अभी समझ सकते हैं उस तरीके से जैसे की coronavirus चल रहा है भी coronavirus के लिए दवाई ढूड़ी जा रही है ठीक है तो ऐसी कोई चीज ढूड़ी जा रही है जिससे की हम क्या कर सकें इसको खतम कर सकें किस चीज को औरोना वाइरस के effect को खतम कर सकें antidote बना सकें जहर नाशक बोलते है उसको हिंदी में ठीक है बहुत ही easy है और आजकर usually यह चल भी रहा है use में भी यह वर्ट antiseptic antiseptic क्या होता है जो चीज क्या करती है bacteria बगारा को kill करती है prevent करती है किस चीज को आपकी body में जो घाओ बगारा हो जाते है उन सब चीजों को रोगों को बचाती है रोग ना लगे that is called antiseptic medicines भी होती है दबाईया लेती है apathetic apathetic क्या होता है भी एक ऐसा वक्ति जो किसी चीज में कोई interest ही न दिखाए किसी के लिए उसकी कोई चिंता ना हो एकदम sad सा रहता हो ठेक है किसी चीज में कोई interest ना लना that is apathetic और इसी का अगर इसके आगे से ए रिमूव कर दोगे तो यह बन जाएगा पathetic pathetic का मतलब होता है एकदम दहीनिय बेकार apprentice well known word है apprentice का मतलब क्या होता है एक veteran यानि कि एक अनुभवी व्यक्ति किसी expert बन दे के एक अनुभवी व्यक्ति के अंडर कोई एक नया व्यक्ति काम करता है किसलिए ताकि वो भी expert बन सके जैसे कि माल लीजे कोई teacher है जिसको बहुत जीज ज्यादा knowledge है ठीक कोई नया teacher आया school में तो वो क्या करेगा उसको थोड़ी दिन के लिए training देगा कि आप इस तरीके से बच्चों को पढ़ा सकते है वो ही कहलाता है apprentice यानि कि expert बनना किसी novice किसी नये को कुछ training वगेरा दे that is called ओके word number 206 arbitrator arbitrator क्या होता भी disagreement दो लोगों में जगडा चल रहा है ठीक है जैसे गावों में नॉर्मली हो जाता है भाई हुका पानी बन कर दिया यह हो गया तो उनके बीच में दोनों के बीच में क्या कर सके उस disagreement को settle कर सके punch ठीक है सरपंच नहीं है punch ठीक है आप देखो word number 237 archiologist यह क्या होते है भाई पुरा तत्व पुरा तत्व जैसे IVCA Indus Valley Civilization हो गया हमारा ठीक है मोहन जुदारो जिसके अंदर बहुत सारी sites लोथल, काली, बंगन यह सारी पाई गए इनके अंदर से कुछ पुरा पुरानी चीज मिल जाती है उसके उपर अध्यन करते है ठीक है तो उनी को क्या बोलते हैं भई आर्चियोलोजिस्ट बोलते हैं ठीक है यह भी बहुत ही अच्छा मैनर में कोई बंदा अपनी clear भाव को किसी चीज को समझा सके express कर सके उसको चाहे ideas हो, चाहे feeling हो एकदम clearly first उसी को बोलते है articulate, articulate speaker यानि कि अच्छे speaker हो, speech भी हो सकती है तो कोशिश करें सभी articulate speaking करें भई, एकदम बढ़ी है तरीके से कोई वेक्ती उसको हम क्या बोलते है उसको हम बोलते है आर्टिस्ट एवराइस इसका मतलब क्या होता है भई लालची देखो लोब और लालच दोनों सेम यह यह ग्रीड का सिनोनिम हो सकता है एवराइस ठेक है जो ग्रीड होता है ग्रीड का मतलब क्या होता है लालच और उसक टेकनिकल अवधेश और अमित बोधी लोग कमेंट करते हैं कभी-कभी लेकिन टाइम नहीं मुल पाता है सले मैं इंक्लूड नहीं कर पाता है शेशन में ठीक है so that's all for today मिलते हैं आपसे next class में जैहिन जैभारत stay safe stay in thank you